exercise 2.1 का question number 8 में दिया है 1.6 is equals to y by 1.5 same procedure है आपको same method follow करना है transpose method से यहाँ पर variable right side में दिया हुआ है denominator में 1.5 है तो 1.5 y से divide हो रहा है तो क्या करेंगे 1.5 को left side आपन shift कर देंगे तो यहाँ divide हो रहा है यहाँ जायके multiply हो जाएगा तो यह जाएगा 1.6 into 1.5 is equals to y दोनों का आप multiply कर सकते हो 1.6 into 1.5 पिछले ग्लास इसमें आप पढ़ चुके हो कि decimal number का multiplication कैसा होता है पहले इसको multiply कर लोगा 5,6 जा 30 हो गया 5,1 जा 5 प्लस 3,8 यह हो गया 6 और यह 1 यहाँ जीरो यह 14 यह 2 अब यहाँ पर decimal कहा लगेगा यहाँ आप count कर लो decimal के बाद कितने digits है यहाँ decimal के बाद 1 digit यहाँ decimal के बाद 1 digit तो total decimal के बाद 2 digit हो गया तो right साइट से count करेंगे 2 digit यह एक यह दो तो यहाँ पर आए गए decimal यह हो गया 2.40 is equal to y यह निकि y का value 2.40 यह भी आप इसको y is equal to 2.40 भी लिख सकते हो यह यह answer हो गया इसका ठीक है तो यह हो गया exercise 2.1 का 8th है तुषло करेंगा है तुष